नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपनी रसोई में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ fryed rice की हेल्थी सी रेसिपी, जिसे बनाएंगे हम डबल तड़का मार के। इसे बनाना है बेहद आसान, झटपट बन भी जाती है। खूब सारे हम यहाँ पर वेजिटेबल भी डालने वाले हैं इसमें। और मैं कुछ आपको ट्रिप और ट्रिक भी दूंगी कि चावल हमारे पास टूटे छोटे बड़े कैसे भी हो, कैसे उससे fryed rice बना सकते हैं। जैसे एकदम market style, hotel restaurant style. खूब सारे हम इसमें वेजिटेबल भी डालेंगे। सिर्फ दो चम्मच का यहाँ पर हम तेल का प्रयोग करेंगे, ज़्यादा हमें तेल भी नहीं चाहिए होगा। और fryed rice एकदम खिले खिले से राइस, जिसमें खूब सारे वेजिटेबल डालने वाले हैं हम, तो खूब हेल्थी और टेस्टी रेसिपी होने वाली है। चलिए देखते हैं हम इसके लिए कौन से राइस हमें चाहिए। तो मैंने एक कटोरी ली है ये पुलियोगरे राइस। यहाँ पर साउथ इंडियन में मिलते हैं पुलियोगरे राइस। इससे होता क्या है, ये ज़्यादा जल्दी से गलते भी नहीं हैं और जब हम इसको उबालते हैं तो ये खिले खिले अलग से अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर बेहद पसंद किए जाते हैं, यानी कि ज़्यादातर रेसिपी इसी की, इन्हीं चावलों की बनती है यहाँ पर। तो आप चाहे तो जीरा राइस भी ले सकते हो। चावल कोई भी हो, छोटे बड़े, उसको बनाने का तरीका होना चाहिए। जैसे कि हम चावल बनाते टाइम थोड़ा सा हम उसमें तेल डालें, एक चम्मच घी, चावल का मेजरमेंट, पानी, बस इन सब चीज़ों का हमने यहाँ पर ध्यान रखना होगा। खूब सारे वेजिटेबल डालेंगे, जैसे मैंने बताया दो चम्मच मैंने यहाँ पर मूंगफली लिया है साबुत वाली, करी पत्ता लेंगे हम, और और भी वेजिटेबल हैं जितनी भी आपके पास हैं सब डालिएगा इसमें। और इनको काट करेंगे एक एक करके, आप चाहे तो चॉपर से भी काट सकते हो, और छोटे बड़े जैसे भी टुकड़ों में। अब सबसे पहले हम अदरक काटेंगे। यहाँ पर अदरक आप तो चॉप भी कर सकते हो, तो मैं यहाँ पर बारीक बारीक काट लूँगी और गाजर भी काट लेंगे। तो आप गाजर घिस भी सकते हो और इस तरीके के बारीक भी काट सकते हैं। तो पहले हम गाजर काट लेंगे छोटे बड़े टुकड़ों में। तो जब भी हमारे fryed rice बनते हैं, ऊपर से छोटे छोटे टुकड़े, इस तरीके के लंबे लंबे टुकड़े बेहद अच्छे लगते हैं। और जिस तरीके के चाउमीन Street food स्टाइल, यानी कि जब हम कहीं मार्केट में जाते हैं तो झट से बनाते एकदम से छट से, तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो उसी तरीके के आज हमारे चावलों पे वो डिपेंड करता है कि चावल किस तरीके की हो। वेजिटेबल पे नहीं करते, वेजिटेबल हम कैसे भी डालें उसमें डिपेंड नहीं करता। वेजिटेबल तो वेजिटेबल होता है, वो हमें विटामिन बहुत सारे देता है और सिंपल से चावलों को भी एक हेल्थी सी रेसिपी बना देता है, जिसमें कि हम ना खाने वाले भी बेहद अच्छे से खूब से खाते थे। खूब इसमें कौन सा सीक्रेट मसाला भी डालेंगे हम जो यहाँ पर डलता है। तो हमने बारीक काट लिए है इस वेजिटेबल। यहाँ पर मैंने मिर्च भी ले ली थी, शिमला मिर्च ले ली थी। आप चाहे तो रेड येलो कोई भी शिमला मिर्च ले सकते हो। यहाँ पर मैंने मिर्च का जो है बीज हटा लिया था, दो मिर्च ली है, तो इसमें बिल्कुल भी तीखापन नहीं है। आप चाहे तो यहाँ पर पेस्ट भी ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने कुछ बीन्स लिया है, ये आप मटर भी ले सकते हो। अभी मेरे पास मटर भी नहीं है और कॉर्न भी नहीं है आज।
तो कॉर्न भी डाल सकते हैं हम, जितनी भी हमारे पास वेजिटेबल हैं, बस कद्दू, लौकी, ये सब चीज़ें हमें इसके लिए नहीं लेनी है, क्योंकि उबलता भी नहीं है। और ये जो है फ्राइड राइस है, इसमें ऐसी तरह के Street food है ये, तो इस तरीके के वेजिटेबल पड़ते हैं, कद्दू या लौकी नहीं। तो बस यही ध्यान रखना है, ये सारी वेजिटेबल लेने हैं। पत्ता गोभी जाएगा, गोभी हम दो तरह के ले सकते हैं यहाँ पर। आजकल तो कई तरह की गोभी आ रही हैं, तो एक बैंगनी कलर की भी गोभी आ रही है आजकल, और ब्रोकली ले सकते हैं हम, इस तरीके के पत्ता गोभी ले सकते हैं, फूल गोभी ले सकते हैं। बस इसको भी बारीक सा कट कर लेंगे। तो थोड़े थोड़े हमने पहले वेजिटेबल लेने हैं, और जितना हमारे यहाँ पर चावल हैं उसके हिसाब से, और इतना भी नहीं कि चावल ज़्यादा कम हो जाए, हमारे वेजिटेबल है जो ज़्यादा हो जाए तो वो भी अच्छा नहीं लगता खाने में। और परफेक्ट मेजरमेंट से बनाएंगे, थोड़ा थोड़ा पहले काटिएगा। अब यहाँ पर हम प्रेशर कुकर लेंगे और दो से तीन चम्मच यहाँ पर तेल डालेंगे। जैसे हमारा प्रेशर कुकर गर्म हो जाए तो हम तेल डालेंगे इसमें। आप चाहे तो घी भी ले सकते हो यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने दो ही चम्मच तेल लिया है। और अब इसमें सबसे पहले रोस्ट करेंगे मूंगफली। मूंगफली के दाने रोस्ट करेंगे, उसके बाद हम आगे की, आप चाहे तो इसके इसकी भी इसकी भी कर सकते हो। यहाँ पर ये बेहद आसान, जब भी हम ये फ्राइड राइस मुंह में डालते हैं तो इसका क्रंच जो है मूंगफली के दाने बहुत अच्छे से जाते हैं और बहुत अच्छे, आपको पता है कि बहुत सारा विटामिन भी है मूंगफलियों में। तो अगर आप नहीं डालते तो एक बार ज़रूर से डाल के देखिएगा, जैसे कि हम पोहा में भी डालते हैं तो उसी तरीके का। और इसमें मसाले भी हैं, कुछ सीक्रेट भी हैं जो हम फ्राइड राइस में डालते हैं, तो जो इनको अलग बनाता है। तो वेजिटेबल कोई भी हो, कैसे भी हम कट करें, पतला बारीक जैसे भी हो कट कर लीजिएगा। और अब ये फ्राई हो गए तो इनको हम निकाल लेंगे। तो इन्हीं में हम डालेंगे वेजिटेबल सारे। बिल्कुल भी हमने इनको बिल्कुल ब्राउन नहीं करना, हल्का सा सारे एक साथ हम इसको भून लेंगे हल्के से, बस थोड़ा सा। आप चाहे तो सारी वेजिटेबल कच्चा भी डाल सकते हो ऊपर से, लेकिन हल्का सा थोड़ा सा डाल देंगे यहाँ पर। और गाजर भी आजकल एकदम कच्ची आ रही है गाजर, बहुत अच्छी गाजर आ रही है। और वेजिटेबल भी खूब सारे आ रहे हैं, बहुत अच्छे आ रहे हैं, ताज़े और फ्रेश। तो आजकल और बहुत सस्ते भी हैं आजकल वेजिटेबल, तो सारे अच्छे हो रहे हैं आजकल। विंटर सीजन आ गया तो सारे वेजिटेबल आ रहे हैं। यहाँ पर हम कुछ करी पत्ते लेंगे, तो दो से तीन टाइम हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे करी पत्तों का। यहाँ पर बहुत सारे वेजिटेबल में काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं, मतलब तकरीबन हर चीज़ में यहाँ पर ये करी पत्ते का इस्तेमाल होता है, बहुत अच्छे लगते हैं। तो करी पत्ता हमने काट लिए हैं छोटे से। अब वेजिटेबल हमने निकाल लिया, अब इसमें डालेंगे हम चावल जो हमने धो लिए थे दो से तीन पानी में और भिगा लिया था थोड़ा सा, बस इसमें थोड़ा सा नमक डाल जाएगा, ज़्यादा भी नहीं। और अब हमने या तो आप कटोरी से इसका मेजरमेंट ले सकते हो, यानी कि और एक तो नानी और दादी नानी का नुस्खा, जैसे कि हम ये देख सकते हो आप, ये एक इंच का होता है उंगली, यहाँ पर निशान होता है जो फर्स्ट में, तो उतना आप पानी ले लीजिएगा, देख लीजिएगा आप मेरी उंगली, बस उतना पानी लेना है। परफेक्ट मेजरमेंट आपका राइस कोई भी हो, पुराना नया चावल, बिल्कुल भी उसमें ज़्यादा चावल में पानी भी नहीं जाएगा और वो बिल्कुल भी ज़्यादा गलेगा भी नहीं, ज़्यादा भी हार्ड भी नहीं होगा। तो परफेक्ट मेजरमेंट है। यहाँ पर एक सीटी लगा ली हमने, चावल खिले खिले से हमारे बन के तैयार हैं। अब हमारा जो ये वेजिटेबल में तेल था इसी का इस्तेमाल करेंगे, इसमें हम एक्स्ट्रा तेल बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। तो दो चम्मच हमारा यहाँ पर आज ये फ्राइड राइस बनने वाले में सिर्फ दो चम्मच तेल का प्रयोग हो रहा है। तो अब इसमें हम और डालेंगे करी पत्ता, आठ से दस लिया मैंने, बारीक काट लिए हैं। कुछ सेकंड के लिए इसको मिला लेंगे हम, भुनने देंगे। अब जो यहाँ पर मैं पत्ता गोभी और जो बीन्स काटे थे उसको मैं पकाना भूल गई थी उसके साथ, तो आप चाहे तो पहले भी डाल सकते हो, तो मैं इसलिए इसको अभी डाल रही हूँ। मैं भूल गई तो काट के मैंने साइड में रख दिया था। और अब हम इसमें जो हमारी वेजिटेबल यानी कि हमने थोड़ा फ्राई की थी उनको भी डाल देंगे। तो हमारी वेजिटेबल सारी इसमें आ गई हैं। आप चाहे तो यहाँ पर आप डाल सकते हो चावल, या तो चाहे थोड़ा नमक वगैरह डाल सकते हो पहले ही। तो हमारे वेजिटेबल में अभी तक नमक नहीं पड़ा है। अब चावलों में हल्का सा हमने डाला था, अब हमने इसमें चावल डाल दिए हैं। तो देखिए कितने खिले खिले, तो हल्का सा इसमें नमक डालेंगे पहले। और यहाँ पर एक चम्मच लिया हमने सोया सॉस, एक ही चम्मच में, इसी चम्मच में ले ली हूँ विनीगर एक चम्मच। आप चाहे तो नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हो। और अब ले आए वन टू थ्री नूडल्स मसाले हैं ये, तो इसको भी ले सकते हो, फ्राइड राइस मसाला भी ले सकते हो। और मसाला वो आता है मैगी मसाला आता है, उसको भी डाल सकते हो। तो तीनों ही चीज़ें बेस्ट रहेगी इसके लिए, पर ज़रूर से डालिएगा, उससे स्वाद जो है इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जो हमारी वेजिटेबल्स हैं खूब सारे इसमें स्वाद आ जाता है, जो भी नहीं भी खाता है वो खा लेते बच्चे टिफ़िन के लिए और बच्चों को नाश्ते में तो खूब सारा वेजिटेबल भी मिल जाता है और खा भी लेते अच्छे से। इसको हम स्नैक्स के तौर पर रख सकते हैं। अब डालेंगे इसमें मूंगफली के दाने जो हमने फ्राई किए थे, इसको भी डाल देंगे, मिला लेंगे हम कुछ सेकंड के लिए। और बिल्कुल भी आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये प्लोग्रे राइस एक अलग ही चावल होता है, तो बिल्कुल भी ये बहुत अच्छा चावल होता है यहाँ पर, इसका इसी का इस्तेमाल ज़्यादा होता है फ्राइड राइस में ज़्यादातर प्लोग्रे। इसका एक रेसिपी मैं अलग से बनाऊंगी आपके साथ। तो ये हमारे चावल बन के हैं तैयार। अब हम करेंगे इसकी प्लेटिंग।
तो एक कटोरी चावल में ये बहुत सारा चावल बन जाता है, खिल जाता है, खूब सारा फूल भी जाता है। तो आप चाहिए इसकी जगह जीरा राइस भी ले सकते हो। पर कोई भी हम चावल बनाते, छोटे बड़े टूटे फूटे जैसे भी हमारे पास चावल हैं, हम उनको उबालेंगे नहीं। उबालने से वो पता नहीं कैसे हो जाते हैं। जैसे हम प्रेशर कुकर में एक सीटी लगाने के लिए रखेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे, हल्का सा नमक डालेंगे, बस हमारे चावल। और थोड़ा सा नींबू निचोड़ दीजिएगा आप, या तो विनीगर डाल दीजिएगा। इससे चावल का कलर भी खिल के आता है और चावल बिल्कुल भी नहीं टूटते। कोई भी चावल हो हमारे, नए पुराने, और पुराने चावल जितने पुराने होते हैं उतने अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर रेसिपी बन के है तैयार। और आप यहाँ पर हमने, मैंने थोड़ा सलाद के लिए काट दिया था प्याज, लच्छा काटे हैं, बस वही प्याज, उसमें थोड़ा सा ये मसाला डाल दीजिएगा, वन टू थ्री वाला, ये म, या तो मैगी मसाला डाल सकते हो। और सलाद में ये भी बेहद अच्छा लगता है, ये ऊपर से आप डाल सकते हो। और कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? यदि रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। मिलती है नेक्स्ट रेसिपी में। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.